फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं UNIQ MEDICINE यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम बात करेंगे Tussin DMR खांसी के सिरप के बारे में, जो कि बच्चों के लिए इसका यूज़ किया जाता है। दोस्तों, अगर आपके घर में नन्हे मुन्ने बच्चे हैं और कभी-कभी क्या होता है कि बच्चे भी खेलते हैं और कभी-कभी क्या वो नंगे पैर घरों में घूम जाते हैं, तो उनको सर्दी खांसी बहुत जल्दी पकड़ लेती है। और इस तरह की प्रॉब्लम से बचने के लिए घर में Tussin DMR syrup का होना बहुत ही ज़रूरी है। तो आज हम बात करेंगे इसी के बारे में और जानेंगे कंप्लीट डिटेल। दोस्तों, Tussin DMR syrup एक पेडियाट्रिक कफ सिरप है। DMR syrup का इस्तेमाल बच्चों में जब कभी बच्चों को खांसी हो जाती है, उनको नाक बहने लगती है, नज़ला हो जाता है, जुकाम हो जाता है, इसके साथ ही साथ आंखों से पानी निकलता है, खुजली होने लगती है, उनकी आंखों आंखें लाल हो जाती हैं, swelling होने लगती है या गले में खरखराहट रहती है, तब इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं Tussin DMR के डोज की। अगर आपका बच्चा एक या दो साल का है तब आपका जो सिरप का डोज रहेगा वो अलग-अलग हो जाएगा। या आप देख सकते हैं, अगर आपका बच्चा एक साल का है तब इस सिरप का आप ढाई से तीन एम एल तक सुबह शाम यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका बच्चा दो साल का है तब इस सिरप का आप पाँच एम एल सुबह शाम यूज़ कर सकते हैं। या बच्चे का वेट और हाइट ठीक है तब उसको पाँच पाँच एम एल तीन बार भी आप दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये Tussin DMR syrup जो काम करता है वो बच्चों को खांसी को ख़त्म करता है, उनकी जो running nose है उसको ख़त्म करता है, जो नाक बहना है बच्चों का। इसके साथ ही साथ बच्चों की जो फेफड़ों पर बलगम जम जाता है, जो mucus जम जाता है, उसको ये पतला करके बाहर निकालता है। और साथ में जो बच्चों को आंखों में पानी निकलता है, आंखें लाल हो जाती हैं, बार-बार आंखों में खुजली मचने लगती है, तो उस तरह की सभी समस्याओं को ये ख़त्म कर देता है। फ्रेंड्स, यहाँ ध्यान रखना है कि जब आप सिरप का यूज़ करें तो अपने डॉक्टर से सलाह ले लें और इसके साथ ही साथ सिरप की जो भी डोज डॉक्टर आपको बताते हैं उस डोज को आपने मिस नहीं करना है, उस डोज को सही समय पर बच्चों को देना है ताकि वो जल्दी से ठीक हो सकें। इसके साथ ही साथ इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी बच्चों को देखने को मिल जाते हैं कि इसको पीने के बाद बच्चे सो जाते हैं, काफ़ी देर तक सोते रहते हैं, या वो कुछ चिड़चिड़े हो जाते हैं, या उनको इसको पीने के बाद बच्चे जो है उनको कुछ गला सूखने लगता है। तो इस तरह के कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं जो बच्चों में देखने को मिल जाते हैं। तो ये नॉर्मल कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। अगर आपको लगता है तो आप अपने डॉक्टर से सलाह लेकर आगे फर्दर जो भी आगे का जो भी ट्रीटमेंट है वो डॉक्टर की सलाह के अनुसार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसके एमआरपी और ब्रांडिंग की। इकसठ रुपये का ये आपको मार्केट में मिल जाता है, जिसकी एक्सपायरी डेट 2023 तक की है, तो 2023 तक आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं Tussin DMR paediatric cough syrup है बच्चों के लिए, जो कि एंटी टसिव है, एंटी एलर्जिक है, डेकॉन्जेस्टेड है, एक्सपेक्टोरेंट है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इस तरह से ये इसकी विशेषताएं हैं और इस तरह से ये काम करता है। और बात कर लेते हैं इसकी कॉम्बिनेशन मेडिसिन की, तो आप यहाँ कॉम्बिनेशन मेडिसिन भी देख सकते हैं, Dextromethorphan Hydrobromide देख सकते हैं, हाइड्रोब्रोमाइड, और इसके साथ ही Cetirizine डाईहाइड्रोक्लोराइड देख सकते हैं, Phenylephrine हाइड्रोक्लोराइड देख सकते हैं, Ambroxol हाइड्रोक्लोराइड देख सकते हैं, Guaifenesin देख सकते हैं, सोडियम सिट्रेट देख सकते हैं। सिंह केमिकल कंपनी का ये बनाया हुआ है, तो आप यहाँ इसका यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी Tussin DMR syrup के बारे में जानकारी। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखिए। जय हिंद।